नमस्कार, आप सभी पशुपालक भाइयों को आपका अपना यूट्यूब चैनल pashupalan jankari में स्वागत है। पशुपालक भाई, मार्केट में यह आइवरमेक्टिन का एक इंजेक्शन आता है हाईटेक प्लैटिनम के नाम पे। ये इंजेक्शन को मैं अपना फार्म पे यूज़ करता हूँ और इससे बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलता है, इसलिए मैं इस हाईटेक प्लैटिनम के बारे में आज आपको जानकारी दूंगा। यह हाईटेक प्लैटिनम में आइवरमेक्टिन इंजेक्शन होता है, आइवरमेक्टिन सॉल्यूशन होता है। ये 3.15% वेट बाई वॉल्यूम आता है और एक एम एल सॉल्यूशन में यह आइवरमेक्टिन 31.5 एम जी होता है। बेंजाइल अल्कोहल ये 15 एम जी होता है और प्रिजर्वेटिव प्रोपाइलिन ग्लाइकोल होता है। ये इंजेक्शन बहुत बेहतरीन इंजेक्शन है। इसको हम किसी भी पशु का, जिसको हम एक्टोपैरासाइट मतलब पशु के स्किन में, पशु के शरीर के बाहर जितना भी आपका परजीवी होता है, जैसे जू, किलनी, चिंचर, मक्खी, मच्छर या तो बहुत सारे कीड़े मकोड़े, माइट्स, तो इसमें ये बहुत असरदार है। और पशु का जो हम एंडोपैरासाइट बोलते हैं, जो पशु के शरीर के अंदर होता है, जैसे वो लीवर में भी हो सकता है, फेफड़े में भी हो सकता है, ब्रेन में भी हो सकता है, नसिका में भी हो सकता है, या तो पेट का कीड़ा भी हो सकता है, तो उन सबको ये मार देता है। इसके अलावा पशु का कोई भी स्किन का प्रॉब्लम हो या तो स्किन का बीमारी हो, उसमें भी जो है ये बहुत अच्छा रिजल्ट करता है। और एक चीज़ है, पशु में जो इंजुरी के वजह से घाव होता है और उसमें जो है मैगट देता होता है, मतलब कीड़ा होता है, उस कीड़े को भी हम ये आइवरमेक्टिन सॉल्यूशन से उसको हम मार सकते हैं। ये आइवरमेक्टिन सॉल्यूशन ये बहुत अच्छा है, लेकिन इसका एक ही साइड इफेक्ट है, ये बहुत जलन करता है। इसी वजह से इस इंजेक्शन को खाली आपको जो है स्किन के नीचे सबक्यूटेनियस लगाना चाहिए। किसी भी कारण से आप इस इंजेक्शन को इंट्रामस्कुलर या तो इंट्रावेनस, मतलब कमर में या तो अगर नस में लगाएंगे तो आपका पशु जो है मर जाएगा। तो इसको आप किसी भी कीमत में ना लगाइए, क्योंकि ये बहुत जलन होता है। इसको खाली जो है आपको सबक्यूटेनियस मतलब स्किन के नीचे लगाना है।
पशु का बच्चा, बछड़ा या बछिया जिसका उम्र तीन महीने से कम है, उसमें ये इंजेक्शन ना लगाए। पशु अगर गाभिन है उसमें भी ये इंजेक्शन लगाने से बचे। और जिस पशु में लगाना ज़रूरी है उसमें सुबह या शाम के टाइम पे ठंडा मौसम में लगाए, दिन का धूप में ना लगाए।
और ये इंजेक्शन अकेला ही लगाए, सिंगल लगाए। बहुत सारे इंजेक्शन दूसरे के साथ मिला के लगाया जाता है, लेकिन ये इंजेक्शन तेल जैसा है, ये दूसरे के साथ मिलता भी नहीं है। और ये इंजेक्शन को अकेला ही लगाना है, गलती से भी दूसरा इंजेक्शन के साथ नहीं मिलाना है। और ये इंजेक्शन साप के साप काट मतलब चमड़ी के नीचे ही लगाना है। गलती से भी अगर आप इंट्रामास्कुलर या आईवी लगाएंगे तो आपका पशु मर भी सकता है।
और इसका डोज होता है पशु का शरीर का वजन 50 किलो में एक एम एल लगेगा। और ये एक ही जगह पे लगाना चाहिए, जैसे पशु का सामने का पैर जिसको हम शोल्डर जॉइंट बोलते हैं, स्केपुला बोलते हैं, वो स्केपुला बोन के आगे या तो पीछे जो सा लूज स्किन है उसमें ऐसे करके आप सबक्यूटेनियस मतलब चमड़ी के नीचे ही लगाइए। तो ये जो सा आइवरमेक्टिन इंजेक्शन है इसको आप बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, ज़रूरत पड़ने पे ही इस्तेमाल करना है। और जो भी ट्रीटमेंट मैं बताता हूँ वो आप खुद नहीं करना है, ये किसी भी वेटनरी प्रैक्टिशनर जो वेटनरी डॉक्टर है, रजिस्टर्ड वेटनरी डॉक्टर साहब है, उसी के देख रेख में ही आपको ये इस्तेमाल करना है। और ये जो सा इंजेक्शन है तीन महीने का बच्चा जो है उसके ऊपर का बच्चा और प्रेग्नेंट एनिमल में भी आप लगा सकते हैं, लेकिन बहुत सारे एरिया में प्रेग्नेंट एनिमल में लगाने से इसका जो है इससे एबॉर्शन भी होता है। तो जो सा वेटनरी डॉक्टर साहब है उनको पता है उसके एरिया में इस इंजेक्शन से अगर एबॉर्शन होता है तो वहाँ पे नहीं लगाएगा। और इस इंजेक्शन के लगाने के बाद आप उस पशु को ये केडिस्टिन जिसमें क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट होता है ten M G पर एम एल पे, इसको भी आप साप काट या तो इंट्रामास्कुलर ये 50 किलो बॉडी वेट में एक एम एल ये लगाएगा। तो ये जो है उस इंजेक्शन से आइवरमेक्टिन इंजेक्शन से अगर पशु में एलर्जी होने का संभावना है तो उसको रोकेगा। तो पशुपालक भाई, तो इस इंजेक्शन को आप ज़रूरत पड़ने पे ही इस्तेमाल कीजिए, ये बहुत ज़्यादा जो है इसका अच्छा रिजल्ट है। और इसका जो है विड्रॉल पीरियड है ये मीट में 35 दिन है और मिल्क में 7 दिन है। ये इंजेक्शन को आप इस्तेमाल करेंगे तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
धन्यवाद।